आज की वीडियो में इस मेथड को किस तरीके से अपलाई करना है यही मैं आपको बात हूंगा टूटर आपको पता है कि नौर्बली एक सोशल मेडिया आप्लिकेशन जिसमे कई सारे बॉलिवेट के इन हौलिवूड के स्टार्स यहां पर इस टूटर अप्लिकेशन का जै अको पेशन करना होगा कुछ अमाउंट यहां पेशन आप्लिकेशन को कि वीडियों से है बट अगर आप इसे यहाँ पर बीना कुछ amount pay किये अगर आप Twitter application को अपने laptop in PC में install करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक method apply करना पड़ेगा जो मैं आपको अभी बताना हो लो तो यहाँ पर आपको कोई भी amount pay करने के जरुवत नहीं है आप without amount pay किये भी Twitter application को अपने laptop in PC में install कर सकते हैं तो Twitter application को install करने से पहले आपको यहाँ पर जरुवत पड़ेगी एक blue stack application अगर आपको नहीं पता कि blue stack क्या है तो यह एक android emulator है जो android की application को laptop में install करके use करने के लिए अलाव करता है इस blue stack application की help से आप android की कोई भी application को अपने laptop में use कर सकते हैं तो बस सबसे पहले आपको blue stack application को अपने laptop में install करना है अब यह जो कितना smooth चलता है कितना fastly open होता यह depend करता है आपके laptop के RAM पर because अगर आपका 4GB का RAM है 4GB RAM वाला laptop है तो यहाँ पर इस blue stack application को use करने में आपको थोड़ा problem हो सकता है because यहाँ पर यह at least minimum 8GB का आपका RAM होना चाहिए laptop का तो ही आप इस blue stack application को proper use कर पाएंगे without a lag तो जैसे इस blue stack application को आप open करेंगे तो यहाँ पर default base पे play store application आपको available यहाँ पर बिल जाएगा तो बस उसकी बाद play store application यहाँ पर open करना है और यहाँ पर आपको search करना है जो भी application को आप अपने laptop में install करना चाहते है तो यहाँ पर आज हम twitter को install करेंगे laptop में तो simply twitter search करेंगे और यहाँ पर फिर आप twitter application को अपने laptop में install कर सकते हैं just like android phone तो बस उसके बाद यहाँ पर यह application install हो चुका है और यहाँ पर इस application को मैं open कर देता हूँ तो साथ में आप इमें थोड़ा सा sign up का process भी complete कर ले दो ताकि आपको थोड़ा सा समझ में आए कि मैंने properly इसको install कर दिया है तो you can say that बस इस तरीके से simple method का use करना है और इस blue stack application की help से अफ्री में ही अपने laptop और PC में twitter application को install करके use कर सकते है वो भी एकदम completely free so this will help you in 2020 and in feature as well to install twitter application in your laptop and PC I hope you like this information thanks for watching what I can do what you